बच्चों, आज फिर हम फिजिक्स में आए हैं। इससे पहले प्रकाश चैप्टर में फिजिक्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम पढ़ाए थे, एफ बराबर आर बटे दो। वो प्रकाश चैप्टर का था, लाइट का था। आज इलेक्ट्रिक चैप्टर में से हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम लेके आए हैं। ये प्रूफ है, थ्योरम नहीं है, एक प्रयोग है। ओम के नियम को प्रयोग के द्वारा सत्यापित करना होता है। तो इसको ओम का नियम पहले जान लो, उसके बाद उसके बाद इसमें और भी दो बात प्रतिरोध पर दो बात और इसके बाद छोटा-छोटा वीडियो बना के उसमें भी बताएंगे कि प्रतिरोध पर क्या-क्या होता है, किस तरह से उसका संयोजन होता है, उस पर करेंगे। पहले ओम का नियम जान लो, क्योंकि ओम के नियम का उपयोग उसमें होता है। सबसे पहले तो ओम का नियम कहता क्या है, किसी चालक से प्रवाहित धारा चालक के सिरे के बीच के विभवांतर के समानुपाती होता है और यह किसी भी स्थिर ताप पर होता है। ध्यान से समझना, सपोज कर लो ये कोई गुड कंडक्टर है, चालक है, इसमें दो सिरा है, एक सिरा इधर दूसरा सिरा इधर, इस दोनों सिरे का विभवांतर यानी विभव यहाँ और यहाँ जो भी है दोनों का अंतर इसमें प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। याद आया? याद हुआ? फिर सुनो, स्थिर ताप पर किसी चालक से प्रवाहित धारा चालक के सिरों के बीच के विभवांतर के समानुपाती होता है। फिर सुनो, स्थिर ताप पर किसी चालक से प्रवाहित धारा चालक के सिरों के बीच के विभवांतर के समानुपाती होता है। यही ओम का नियम है। अब इसको सांकेतिक रूप में, यदि प्रवाहित धारा आई हो और चालक के दोनों सिरों के बीच का विभवांतर भी हो तो ओम ने कहा कि आई, आई समानुपाती भी होगा। यही तो ओम का नियम है, बस इतना ही तो ओम का नियम है। ये समझो कि तीन लेटर का ये ओम का नियम है, आई समानुपाती भी। अब समानुपाती साइन को अगर हम इक्वल में बदलते हैं तो कोई एक कांस्टेंट देते हैं, स्थिरांक देते हैं, लेकिन यहाँ चूंकि ये चालक ले रहे हैं तो इसका कुछ ना कुछ प्रतिरोध होगा, कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस इसका होगा, तो इसका रेजिस्टेंस ही यहाँ स्थिरांक बनता है, जो कि V बटा आर, एक बटा आर के रूप में यहाँ पर स्थिरांक लिया गया। अगर इसको हम V आई के समानुपाती लिखते तब यहाँ पर V बराबर I R, दोनों एक ही बात है, सेम चीज है दोनों। तुम इस रूप में लिखो या इस रूप में लिखो, दोनों सही है। इससे भी, इससे भी हम, हमको क्या प्राप्त होता है, V बराबर I R, और यहाँ से भी हमको प्राप्त हुआ V बराबर I R. यही ओम का नियम है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट रिजल्ट है, इसका बहुत जगह उपयोग होता है। ठीक है, ये ओम का नियम हो गया। इसके सत्यापन के लिए एक प्रयोग होता है। सत्यापन कैसे करेंगे कि ये बात सही है? एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है ये लगभग हर साल किसी न किसी रूप में पूछा जाता है, इसलिए बहुत ज़रूरी है इस क्वेश्चन को समझ के याद कर लेना। ये बहुत आसान था, छोटा था। अब इसका सत्यापन कैसे होता है? सत्यापन के लिए आवश्यक उपकरण लेते हैं, वोल्ट मीटर, आमीटर, बैटरी, कुंजी और एक चालक तार या उसको हम प्रतिरोध के रूप में कहें। ये सब चीज़ लेते हैं और उसको इस चित्र के अनुसार संयोजित करते हैं। यहाँ देखो, इस चित्र में एमीटर है, वोल्ट मीटर है, ये चालक तार है, ये बैटरी है, ये कुंजी है। इस प्रकार से हम संयोजित करते हैं। जब हम इसमें कुंजी लगा के प्रवा-, धारा प्रवाहित करते हैं तो एमीटर का कांटा भागता है, वोल्ट मीटर का भी भागता है, दोनों का पठन नोट करते हैं। सबसे पहली बात क्या हुई, एमीटर, वोल्ट मीटर, बैटरी, चालक तार, कुंजी, सबको चित्रानुसार जोड़ते हैं, संयोजित करते हैं। चाबी लगाकर, कुंजी लगाकर परिपथ में धारा प्रवाहित करते हैं। बैटरी से धारा प्रवाहित होती है तो एमीटर और वोल्ट मीटर का कांटा आगे बढ़ता है, दोनों का पठन नोट करते हैं। दोनों का पठन नोट कर लिए। अब बैटरी की संख्या को बदल बदल कर, सपोज कर लो पहले हम एक बैटरी के द्वारा यह प्रयोग किए थे, अब यहां पर बैटरी की संख्या दो कर देते हैं तो फिर पठन बदलेगा, एमीटर का भी वोल्ट मीटर का भी। इसी प्रयोग को बार-बार दोहराते हैं, एक बै-, एक बैटरी से, दो बैटरी से, तीन बैटरी से, बार-बार इस प्रयोग को दोहराते जाते हैं और प्रत्येक स्थिति में एमीटर ए से और वोल्ट मीटर बी से पठन नोट करते हैं। इस प्रकार हमको जो पठन प्राप्त होता है, मैथ में पढ़े हो कि ग्राफ बनाने में कम से कम दो बिंदु की ज़रूरत होती है। यहाँ हमने तीन बिंदु के बारे में बताया, कम से कम तीन बिंदु यहाँ ले लेना चाहिए, तीन पठन नोट कर लेना चाहिए, एक सेल का, दो का और तीन का। ये बिंदु बन जाता, पॉइंट के रूप में आ जाता है। हमारा यहाँ एक्स एक्सिस के जगह पर विभवांतर होगा और धारा की जगह पर वाई एक्सिस के जगह पर विद्युत धारा आई का मान होगा। आई का मान देता है ए और भी का मान देता है वोल्ट मीटर भी। ठीक है, इससे हम बिंदु बना के जब हम ग्राफ खींचते हैं तो हमको ग्राफ में एक सरल रेखा प्राप्त होती है। इससे साबित होता है कि हमारा आई समानुपाती भी है। अगर स्ट्रेट लाइन नहीं होता तो ये साबित नहीं होता।